नसीरबाद में अजमेर मार्ग स्थित रोद्वेज बस्तिंट के निकट स्थित क्षेत्र के एक मात्र राज के पशुच के चाल्यकी सडाक का खस्ता हाल हैं जिससे क्षेत्र के पिशपालिकों को भारी परिशानी का सामना करना पड़ रहा हैं स्थिती इतनी विकट है कि अदीचे कित्सल्य में सरकारी दिवाईया भी आती है तो सड़क की हालत पूर्ट या क्षती ग्रस्थोने के कारण मौल वाहक वाहन को भीचे कित्सल्य तक पहुचने में दिक्कत का सामना करना पड़ता है तथा बारिश के दिनों में तो कीचर में वाहन तक फंस जाता है ऐसा आज भी हुआ जब पशूर के लिए सरकारी अनुदान की दिवाईया लेकर मिनी ट्रॉक अस्पताल पहुचा तो बीच मार्ग में ही अटा गया इस मामले में पड़ताल की तो सामने आया कि इस मार्ग का कोई धरनी धोर ही नहीं है क्योंकि छावनी परिशद्व सार्वजनिक निर्मान विभाग ने कभी भी इस मार्ग को सुधरवाने की जहमत नहीं उठाए आखिर यह मार्ग किस विभाग के क्षेत्राधिकार में आता है जो की मार्ग की सुध लेकर सुधरवा सके अस्पिताल में कार्यरत कार्मेकों का भी कहना है कि इस मार्ग को ठीक करवाने के लिए वाड़ पार्शद्व विधायक से भी गोहार लगाए मगर अभी तक किसी ने भी इसकी सुध नहीं ली जिससे कार्मेकों व बीमार हुए पश्रूओं के पालिकों को अस्पिताल तक पहुचने में भारी परिशानी का सामना करना पड़ता है अब डोष तक करना पश्रूप के लाघ तो निकल गया परिशानी विद्व हम्पार्श की नहीं लेकिया जाते ना करना हम दो परिशानी परिशानी के लिए इस विशे में मैंने बार नमर दो की पास को दो तीन बार पार फोन करके बढ़ता है लुप बताया और भूठाइफ पानी वा कि देखिया ऑप कोई कारेवारे में हुआ हाँ हमीले साब भी आमेले साब को भी साड़क के वारे में भर परिशन के वारे में बताया था कि यह आप ही बारिश के क्राण पूरी रोड खनाफ हो लिए और अपिता को ये शान्यों कि अपिता को ये शान्यों